हाय फ्रेंड्स, welcome करती हूँ आप सभी का technical government job all over India पर। आज की ये वीडियो आप सबके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आज मैं आपके लिए बिल्कुल फ्रेश रिक्रूटमेंट लेकर आई हूँ जो कि आधार कार्ड डिपार्टमेंट की तरफ से आई हुई है। बहुत रेयर वैकेंसीज है यहाँ पे आती है, तो बहुत देर के बाद ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। किस तरह अप्लाई करना है, क्या क्या एलिजिबिलिटी बताई गई है, कौन कब से कब तक अप्लाई कर पाएगा। और सबसे अच्छी बात है इसमें आपका कोई एग्ज़ाम नहीं होगा, डायरेक्ट ये रिक्रूटमेंट है। पहले भी आती है डायरेक्ट रिक्रूटमेंट, अब भी डायरेक्ट रिक्रूटमेंट आई हुई है। किस तरह अप्लाई करना है सारा मैं आपको स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में क्लियर करूंगी। सो बहुत अच्छा मौका आपके पास आ चुका है, ये मौका आप मत जाने देना, बहुत ही अच्छा मौका आपके पास आ चुका है। किस तरह अप्लाई करना है मैं आपको सारा इस वीडियो में क्लियर करूंगी। आप देख सकते हैं आधार कार्ड की तरफ से ये रिक्रूटमेंट है, मेल एंड फीमेल कैंडिडेट्स दोनों अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आपका कोई भी एग्जाम नहीं होगा, ठीक है। स्टार्टिंग जो सैलरी इसमें आपकी चौंतीस हज़ार आठ सौ प्लस है, ठीक है। डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है और ऑल इंडिया ये जॉब है, चाहे आप मेल कैंडिडेट हो चाहे फीमेल कैंडिडेट्स हो, दोनों ही यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, दोनों ही एलिजिबल है, ठीक है। अलग अलग क्वालिफिकेशन के हिसाब से इसमें हमेशा वैकेंसीज आती है, हर क्वालिफिकेशन के हिसाब से अभी भी इसमें वैकेंसीज जो है वो आउट कर दी गई है। हम अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे चलते हैं, वहाँ पे चल के मैं आपको बताती हूँ किस तरह अप्लाई करना है और क्या क्या इसमें एलिजिबिलिटी बताई गई है, कौन कब से कब तक इसमें अप्लाई कर सकता है और इंपॉर्टेंट डेट्स क्या क्या यहाँ पे बता दी गई है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हम अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुके हैं। बहुत अच्छा मौका यहाँ पे आपके पास आ चुका है और अप्लाई करना भी आज से स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। सो बहुत अच्छा मौका यहाँ पे आपके पास आ चुका है। बात करेंगे रिक्रूटमेंट की। आधार कार्ड की तरफ से ये रिक्रूटमेंट आई है, यानी कि unique identification authority of India की तरफ से। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट करें जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप चाहते हैं हर रिक्रूटमेंट का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पता चल जाए, वो भी विद ऑफिशियल नोटिफिकेशन पीडीएफ, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ में बेल आइकन आप देख रहे हैं, इसको जरूर प्रेस करना, इससे आपको फ्री में नोटिफिकेशन आते रहेंगे जब भी मैं कोई नई जानकारी आपके लिए लेकर आऊंगी। और इस रिक्रूटमेंट के अलावा आज चार नए नोटिफिकेशन आ गए हैं, बिल्कुल फ्रेश है, जिसमें eighth pass, tenth pass, twelfth, graduation, diploma, degree की वैकेंसीज आई है। उन वैकेंसीज को भी आप जाकर ज़रूर चेक कर लेना, किसी ना किसी के लिए आप ज़रूर वहाँ पर एलिजिबल होंगे। तो उसका भी आपको मैंने लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। हमारी ऑफिशियल साइट पर जाकर आप सारी वैकेंसीज को चेक कर सकते हैं और आप स्क्रीन पर भी वेबसाइट देख पा रहे हैं। फिलहाल हम बात कर रहे हैं आधार कार्ड की तरफ से आई हुई डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के बारे में, किस तरह अप्लाई करना है, क्या क्या एलिजिबिलिटी बताई गई है। सबसे पहली बात देखिए कौन कौन यहाँ पर अप्लाई कर सकता है। ये मैंने आपको स्टार्टिंग में ही क्लियर किया था कि ऑल इंडिया से आप अप्लाई कर सकते हैं, चाहे मेल कैंडिडेट्स हो चाहे फीमेल कैंडिडेट्स हो, ठीक है। इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करेंगे, अप्लाई करना स्टार्ट हो चुका है। लास्ट डेट अप्लाई करने के लिए देखिए इन्होंने मेंशन नहीं किया, अभी रिक्रूटमेंट ये चल ही रही है। बहुत सारी वैकेंसीज आई है, ऐसा मौका हाथ से मत जाने देना। अब मैं आपको डिटेल्स में बताऊंगी कौन कौन सी वैकेंसीज आई हैं और अप्लाई किस तरह से करना।
सैलरी मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया था कि स्टार्टिंग आपकी चौंतीस हज़ार आठ सौ है, प्लस जो चौवन सौ रुपीज़ इन्होंने ग्रेड पे इसमें बता रखा है। वैकेंसीज देखिए, जैसे कि मैंने आपको बताया अलग अलग आउट हुई है। ऑफिसर की पोस्ट है, सीनियर ऑफिसर की है, assistant officer, accountant, assistant account officer, private secretary के ये वैकेंसीज आउट कर दी गई हैं। उसके बाद बात करेंगे अप्लाई किस तरह से करना है और क्वालिफिकेशन क्या-क्या बताई गई है। So tenth pass, twelfth pass, graduation, post graduation वाले यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद एज लिमिट की बात करेंगे, आपकी एज मिनिमम जितनी मर्जी हो, अठारह, उन्नीस, बीस, जितनी मर्जी हो आप अप्लाई कर सकते हैं। पचपन साल से ज़्यादा आपकी एज नहीं होनी चाहिए, क्योंकि पचपन साल से ऊपर इन्होंने रिलैक्सेशन यहाँ पे मेंशन नहीं किया हुआ है नोटिफिकेशन में, ठीक है। यहाँ से आप लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स जो इसके अलावा आउट की गई है उन वैकेंसीज को आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं और यहाँ पे आप स्टडी मटेरियल डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद अब एप्लीकेशन मोड जो है इसका वो ऑफलाइन है, ये नोटिफिकेशन है, यहाँ पे क्लिक करके आपने पहले नोटिफिकेशन रीड करना है और उसी के साथ एप्लीकेशन फॉर्म अटैच किया हुआ है उसको फिल करके इनके मेंशन एड्रेस पे भेज देना है जो उन्होंने एड्रेस नोटिफिकेशन में मेंशन कर रखा है। टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएशन वाले अप्लाई कर सकते हैं अगर आप इनके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के अंडर आते हो, ठीक है। तो जल्दी अप्लाई करना, लाइक करना वीडियो को, शेयर करना, सब्सक्राइब जरूर करना चैनल को। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you.